हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। उम्मीद करता हूं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो में आप सब सीखने वाले हो कि अपने laptop में दोस्तों आप screenshot kaise le सकते हो, चाहे windows 10 हो या फिर windows 7 हो। दोस्तों आपका कोई भी laptop हो, डेल का हो या फिर HP का हो, कोई भी कंपनी का laptop हो और आपने उसमें अगर विंडोज इंस्टॉल कर रखा है और तो आप जो है screenshot ले सकते हो। दोस्तों चलिए अब मैं आपको बता देता हूं कि कैसे आपको screenshot लेना है और कैसे उसे यूज़ करना है। जैसे कि मान लीजिए मैं यहाँ पे दोस्तों, यहाँ पे ये आप से देख सकते हैं, ये मेरा होम स्क्रीन है laptop का। इसका अगर मैं screenshot लूँ तो कैसे लूँगा मैं आपको बता देता हूँ। जैसे मैं इसको यहाँ पे ओपन करा, अब मैं इसका screenshot लेने वाला हूँ। तो सबसे पहले आपको दोस्तों यहाँ पे दिखा देता हूँ, ये मेरा कीबोर्ड है और कीबोर्ड में आपको सिर्फ एक बटन प्रेस करना है screenshot लेने के लिए। वो दोस्तों आपको यहाँ पे दिख जाएगा, मैं आपको क्लियर दिखा देता हूँ। यहाँ पे ये वाला बटन दोस्तों आपको दिख जाएगा, प्रिंट स्क्रीन RQ, ये वाला एक बार आपको दबा देना है। एक बार दबाने के बाद दोस्तों अब आपको क्या करना है मैं आपको बता देता हूँ। आपको चलना है, जैसे मैं फोटोशॉप पे चलता हूँ और वहाँ पे इसका मैंने screenshot ले लिया था, अब यहाँ पे वो पेस्ट करूँगा। तो यहाँ पे दोस्तों पेस्ट करने के लिए आपको क्या करना होगा, यहाँ पे देखिए Ctrl+V आपको टैप करना होगा एक बार। उसके बाद देख सकते हैं मेरे स्क्रीन पर दोस्तों यहाँ पे ये आ चुका है, मतलब जो हमने screenshot ले रखा था वो आ चुका है। अब इसको कैसे एडिट कर सकते हैं, जो भी आपका काम का वो आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो, जो काम का नहीं है वो यूज नहीं कर सकते हो। मैं फोटोशॉप खोला हूँ तो फोटोशॉप तो भाई जो लोग अगर चलाना जानते होंगे वो यहाँ पे भी चला सकते हैं और इसको एडजस्टमेंट कर सकते हैं। दोस्तों जो भी आपने इमेज को कॉपी करा होगा, जो भी मान लीजिए अगर आपने वीडियो के अंदर से लिया होगा किसी भी फोटो को, तो यहाँ पे आप ऑटोमेटिक यहाँ पे सेट कर लेना अपने हिसाब से। सेट करने के बाद इससे आप जो है सेव कर लेना अपनी गैलरी में। तो गैलरी में कैसे सेव करेंगे, मतलब अपने कंप्यूटर में, तो यहाँ पे फाइल पे जाएंगे फोटोशॉप में सेव करने के लिए। फोटोशॉप दोस्तों अगर आपको नहीं चलाना आता तो वो भी नेट से सीख सकते हैं, बहुत सारे लोगों ने वीडियो बना रखा है तो वहाँ से आप सीख सकते हैं। मान लीजिए मेरे फोटो हो गया, screenshot हो गया, मिल गया। अब मैं इसको सेव करूंगा अपनी गैलरी में फोटो के रूप में। तो उसके लिए अपन जाएंगे आप फाइल पे। फाइल पे जाने के बाद यहाँ पे दोस्तों आपको एक ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे सेव एज का ऑप्शन मिलेगा दोस्तों। यहाँ पे सेव एज पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे एक और विंडो आएगा, बताता हूँ अभी। तो यहाँ पे विंडो आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपके सामने यहाँ पे देखिए, यहाँ पे लिखा हुआ है फोटोशॉप PSD, तो इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे देखना है, यहाँ पे JPG, यहाँ वाला JPG format में मिलेगा, JPG कर देना। उसके बाद यहाँ से आपको डेस्कटॉप या फिर कोई फाइल सेलेक्ट करना है जहाँ पे आप सेव करना चाहते हो। उसके बाद यहाँ पे सेव वाले बटन पर क्लिक कर देना है। सेव वाले बटन पर जैसे ही क्लिक करोगे थोड़ी देर में यहाँ पे आ जाएगा क्वालिटी, ओके कर देना है आपको। ओके करने के बाद दोस्तों थोड़ा सा और वेट कर लेना है।
हाँ, मेरा सेव हो चुका है। यहाँ पे मैं बैक करता हूँ और यहाँ पे दोस्तों आपको दिखा देता हूँ, ये वाला फाइल जो है आप देख रहे हो, ये फाइल वही है, सेव हो चुकी है। अब मैं इसको ओपन करके आपको दिखा देता हूँ। तो लेफ्ट साइड क्लिक करेंगे और अगर आपने यहाँ पे मैं ओपन करके अभी आपको दिखा देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे हमारा यहाँ पे ओपन हो चुका है। यहाँ पे टास्क बार में आप देख सकते हो, मैं इसको ओपन कर रहा हूँ। यहाँ पे देखिए कुछ इस तरीके से आपका इमेज बन के तैयार हो जाएगा। और ऐसे ही आप किसी भी फोटो को आप यहाँ पे सेव कर सकते हो। उसके बाद आप जहाँ चाहो मोबाइल में ले सकते हो, जहाँ भी चाहो आप वहाँ पे इसका यूज कर सकते हो। और दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आती है, अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ घंटा बटन ज़रूर दबा देना इसी तरह के अगर आप वीडियो देखना चाहते हो तो। और कमेंट करना कि अगली वीडियो आपके लिए क्या लाया जाए, आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हो। मिलते हैं इसी के साथ एक और नए वीडियो में, तब तक के लिए जहाँ भी रहो खुश रहो।